जय हिंद साथियों, मेरा नाम है Akash kumar maurya और आप सभी लोग का आपके अपने channal All QP Study पर बहुत बहुत स्वागत है। Friends, CRPF head constable ministerial और एएसआई वालों का अभी तक रिजल्ट नहीं आया हुआ। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को मालूम होना चाहिए है कि आप लोगों का बहुत पहले ही रिटन एग्जाम कराया गया था, लेकिन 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 जी हाँ दोस्तों, आप लोगों का अभी तक रिजल्ट नहीं आया हुआ। यदि मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा तो आप लोगों का जो एग्जाम हुआ था वो हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल वालों का जो है, इन लोगों का 22 फरवरी, जी हाँ दोस्तों, 22 फरवरी से लेकर 11 मार्च तक रिटन एग्जाम चला हुआ था। वहीं कुछ समय बाद, जी हाँ दोस्तों, उसको कुछ समय बाद आप लोगों का 27 मार्च से जो है एएसआई वालों का रिटन एग्जाम चला हुआ था, लेकिन अभी तक रिजल्ट आप लोगों का नहीं आया हुआ है। रिजल्ट क्यों नहीं आया हुआ है आप लोगों का, अभी तक कब तक आएगा आप लोगों का, सभी जानकारी आज वीडियो हम लोग जो है जानने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखना। वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना तथा ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और इसके बारे में सारी जानकारी देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं आप लोगों को रिजल्ट को आने में देरी क्यों हो रही है, ठीक है। आप लोगों ने इसका जो है सीआरपीएफ का कैलेंडर चेक किया होगा, ठीक है। तो वहाँ पर आप लोगों को जानकारी सारी दिया गया था कि आप लोगों का कब आप लोगों का रिटन एग्जाम होगा, कब रिजल्ट आएगा, कब आप लोगों का टाइपिंग कराया जाएगा, फिजिकल कब करा लिया जाएगा, इसके बाद मेडिकल कब कराया जाएगा, सारी डिटेल्स उसमें दी गई थी। लेकिन लेकिन जी हाँ दोस्तों, आप लोगों का रिटन एग्जाम को रिटन एग्जाम को आप लोगों को थोड़ा डिले हो गया कराने में, ठीक है। आप लोगों को मालूम है सभी का ये रिटन एग्जाम साथ में होने वाला था, लेकिन आप लोगों का 22 फरवरी से लेकर जो है 11 मार्च तक हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल वालों का रिटन एग्जाम चला। इसके बाद थोड़ा सा इनको समय लग गया है और 27 मार्च को आप लोगों के एएसआई वालों का, ठीक है, कब आप लोगों का एएसआई वालों का रिटन एग्जाम कराया गया 27 मार्च को, तो थोड़ा सा डिले हुआ, जिसके कारण इनका शेड्यूल थोड़ा सा जो है गड़बड़ हो गया। और इसके साथ साथ यहाँ पर जो है एक वैकेंसी और निकाली गई थी, ठीक है, बीच में ही एक वैकेंसी आप लोगों की और निकाली गई एलडीसी की, ठीक है, कौन से पोस्ट की, एलडीसी की, जो कि इसमें जो है जो लोग गवर्नमेंट जॉब में पहले से ही 5 साल तक सर्विस किए हैं, ये उन लोगों के लिए वैकेंसी निकाली गई है, ठीक है। अभी हालांकि इसके रिटन एग्जाम जो है अभी होने वाले हैं और कब तक होंगे मैं आप लोगों को बता दूं, इसी अगस्त, ठीक है, अगस्त लास्ट में ही आप लोगों का इसका रिटन एग्जाम कराया जाएगा। तो इसको लेकर जो है थोड़ा सा आप लोगों का डिले हो रहा है, ठीक है। बहुत सारे बच्चों को ये सारी टेंशन खत्म हो जानी चाहिए कि आप लोगों को क्या कारण था जो डिले हो रहा था, ठीक है। यही कारण है कि आप लोगों का डिले हो रहा था और ज़्यादा समय अब आप लोगों का नहीं लगेगा। फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा सितंबर, ठीक है, 15 सितंबर के अंदर ही, ठीक है, 15 सितंबर के आप लोगों का अंदर अंदर ही आप लोगों का रिजल्ट, जी हाँ दोस्तों, आप लोगों का 15 सितंबर के अंदर ही आप लोगों का रिजल्ट जो है ये जारी कर दिया जाएगा। इसके ठीक 15 दिन बाद, ठीक है, रिजल्ट आने के ठीक 15 दिन बाद आप लोगों का टाइपिंग करा लिया जाएगा, ठीक है। कब कराया जाएगा? रिजल्ट आने के ठीक 15 दिनों बाद आप लोगों का टाइपिंग करा लिया जाएगा। इसके बाद आप लोगों का फिजिकल, जी हाँ दोस्तों, इसके बाद।
फिजिकल आप लोगों का कराया जाएगा। और बहुत सारे बच्चों का सवाल रहता है किस फॉन्ट में हमारा जो है टाइपिंग कराया जाएगा, तो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा मंगल फॉन्ट पर, ठीक है, किस फॉन्ट पर, मंगल फॉन्ट पर आप लोगों का टाइपिंग कराया जाएगा। तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान में रखिएगा, जाकि आप लोग प्रैक्टिस करें तो मंगल फॉन्ट पर ही प्रैक्टिस करें हैं, ये आप लोगों के लिए काफ़ी बेनिफिट होगा। आप लोगों को हिंदी में जो है, ठीक है, हिंदी में आप लोगों का जो टाइपिंग होगा वो आप लोगों का तीस वर्ड, ठीक है, तीस वर्ड आप लोगों का पर मिनट आप लोगों का टाइपिंग रहेगा। इसके अलावा आप लोग जो है इंग्लिश में आप लोग टाइपिंग करते हैं तो ये आप लोगों का 35 वर्ड पर मिनट आप लोगों का टाइपिंग इंग्लिश में कराया जाएगा। और आप लोगों का जो है नंबर यहाँ पर माइनस भी होंगे, ठीक है, यदि आप लोग उसमें गलती करते हैं, पाँच गलतियाँ माफ़ रहेंगी, इससे ज़्यादा नहीं रहेंगी। तो आप लोग इस चीज़ को भी आप लोग ध्यान में रखकर जो है टाइपिंग को अपना स्पीड को बनाए रखिएगा, ठीक है। पंद्रह सितंबर, ठीक है, पंद्रह सितंबर के अंदर अंदर तक आप लोगों का जो आपका रिजल्ट रुका हुआ है ये आ जाएगा। इसके बाद आप लोगों का एलडीसी वालों का और हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्री वालों का सभी का टाइपिंग साथ में कराया जाएगा। फिर आप लोगों का जो है फिजिकल कराया जाएगा, फिर मेडिकल कराया जाएगा, फिर फाइनल ज्वाइनिंग किया जाएगा। और मैं आप लोगों को बता दूं फ्रेंड्स है कि आप लोगों को नवंबर तक, ठीक है, नवंबर तक आप लोगों को इस वैकेंसी को कंप्लीट करा लिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, नवंबर तक जो इन्फॉर्मेशन आ रही है सारी जानकारी मैं आप लोगों को बता, नवंबर तक इस वैकेंसी को कंप्लीट करा लिया जाए, जो कि हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की वैकेंसी आई हुई थी, ठीक है। उम्मीद कर रहा हूँ इससे रिलेटेड अब आप लोगों के मन में कोई डाउट नहीं रहना होगा। आप लोगों को पंद्रह सितंबर तक वेट करना होगा, इसके अंदर अंदर ही आप लोगों का रिजल्ट आ जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को ये सारी चीज़ें समझ में आ गई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि आने वाली सभी अपडेट आप लोगों को हमेशा मिलती रहे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलता हूँ आप लोगों से नई जानकारी के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।